हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत है ujala boutique चैनल में। और आज वीडियो है हमारी बड़ी मशीन से रिलेटेड। क्या होता है कि हमारी बड़ी मशीन पर जब हम आ, सादा कपड़ा सिलते हैं तब तो हमारी सिलाई एकदम बेस्ट आती है, एकदम बढ़िया आती है। लेकिन जैसे ही हम होजरी वाला कपड़ा सिलते हैं, जैसे कि मान लो ये वाला कपड़ा है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके का कपड़ा है, खींचने वाला कपड़ा या होजरी वाला कपड़ा आप समझ सकते हैं। तो उस कपड़े को जब हम सिलते हैं तो हमारी मशीन क्या होता है, दूर दूर तक टाँके यानी कि मारती है। कभी कभी क्या आता है, टाँका टाँका बिल्कुल नीचे से उठाती ही नहीं है। तो ये ये प्रॉब्लमें आ जाती हैं तो काफ़ी टेंशन हो जाती है बनाने में। तो इसी का सोल्यूशन लेके आए हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करें, आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। लेकिन आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को काटे ना, मशीन की सेटिंग देखें क्या सेटिंग होती है जिससे कि हमारी मशीन टाँके छोड़ छोड़ कर फिर नहीं यानी कि चलेगी, बिल्कुल सही चलेगी और अच्छी सिलाई देगी। बस आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को लास्ट तक वॉच करें। आपकी कोई कमेंट है तो भैया कमेंट जरूर करें, क्योंकि आपकी कमेंट पर ही हम वीडियो बनाते हैं। तो चलिए शुरुआत ध्यान से देखें, ये हमारे पास अम्ब्रेला मशीन जो कि ब्रदर कंपनी की है, भले ही पुरानी मशीन है लेकिन काम बिल्कुल नए जैसी करती है।
को थोड़ा ध्यान करते हैं।
तो आ, हमें कहाँ कहाँ पर सेटिंग करनी चाहिए ये बात समझें। तो सबसे पहला जो पहली जो सेटिंग होती है वो हमारी धागे की होती है। क्या होता है कि हमारा धागा कभी कभी हम ज़्यादा टाइट चलाते हैं, ठीक है, ज़्यादा टाइट चलाने से हमारी मशीन पूर्ण यानी पर्याप्त धागा नीचे नहीं दे पाती है और उससे हमारी मशीन सिलाई छोड़ने लगती है। तो ध्यान रखें धागे को कितना चलाना है, हमें इस तरीके से खींच कर देख लेना है कि धागा हमारा आसानी से आसानी से क्रॉस करे। देख सकते हैं इस तरीके से आसानी से क्रॉस करे और हमारा धागा यहाँ पर टूटे ना, ठीक है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, धागे को बिल्कुल सही से चलाएं और धागा मतलब टाइट नहीं होना चाहिए। तो चलिए ये आपकी प्रॉब्लम होगी। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है हमारा जो हमारी जो पटरी लगी हुई होती है वो कुछ थोड़ा प्रॉब्लम देती है। कब देती है चलिए हम आपको बताते हैं। पटरी क्या होती है, पटरी में साइड में स्क्रैच हो जाते हैं, ठीक है। स्क्रैच होने से क्या होता है कि और कभी कभी होल बढ़ जाता है पटरी का, पटरी का होल बड़ा होने से भी प्रॉब्लम हो जाती है। चलिए आपको हम दिखाते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कि देख सकते हैं, जैसे इस तरीके का अगर होल होगा हमारी मशीन में तो क्या होगा कि जो जो होजरी वाला कपड़ा होता है वो काफ़ी महीन होता है, ध्यान रखें काफ़ी महीन होता है और काफ़ी मतलब गफ कपड़ा होता है, इसे गफ बोलते हैं। तो वो क्या होता है, जैसे कि सुई हमारे कपड़े में घुसी तो क्या होगा, कपड़ा भी अंदर बराबर अंदर दबेगा, ठीक है, क्योंकि होल अगर बड़ा होगा इसका शटल का शटल का क्यों, इसका पटरी का जब होल बड़ा होगा तो कपड़ा साथ में घुस जाएगा और जब आ, मशीन सुई ऊपर उठेगी तो कपड़ा भी साथ में ऊपर उठ जाता है। तो इससे क्या होता है, टाँका हमारी मशीन नहीं देती है। तो ध्यान रखें इस तरीके की अगर आपकी जो ये पटरी है तो ध्यान रखें अगर आपकी नई पटरी है तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो फिर क्या है कि ये प्रॉब्लम आने लगती है। तो चलिए ये तो ये एक प्रॉब्लम हो गई। तो चलिए उसके बाद जो खास सबसे बड़ी आने की प्रॉब्लम है वो है हमारी शटल। ध्यान रखें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हमारी शटल में। तो चलिए हम शटल को आपको दिखाते हैं कि शटल की क्या सेटिंग होनी चाहिए ताकि आप होजरी वाला कपड़ा आसानी से सिल सकें। तो इस तरीके से खोल लें। ध्यान रखें वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी हम आपको देने वाले हैं, तो बस वीडियो को कंटिन्यू बात ज़रूर करें।
तो फ्रेंड्स ध्यान से देखें थोड़ा कि हमें क्या-क्या सेटिंग करनी है। तो इस तरीके से पहले हम इसे खोल लेते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं कि आ, आ, क्या प्रॉब्लम होती है, इसलिए होजरी पर हमारी सिलाई नहीं चलती है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर बात करें, आप लोगों से अनुरोध है। अगर आपकी कोई कमेंट है, कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए इस तरीके से हम खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं, ध्यान से देखें, पटरी में कुछ ये प्रॉब्लम हो जाती है, इसकी वजह से हमारी मशीन धागा भी काटने लगती है, उसके साथ साथ होजरी पर सिलाई नहीं करती है। और, और उसके बाद जो प्रॉब्लम होती है वो होती है हमारी निडल में। क्या होता है, हम लोग निडल थोड़ा मोटी लगा लेते हैं, ठीक। मोटी निडल लगाने से क्या होता है कि हमारी मशीन होजरी वाला कपड़ा काफ़ी गफ होता है और उससे हमारी निडल पार करती है या तो पार कर देती है तो फिर कपड़ा फट भी जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखें, हमें अपनी मशीन में मोटी वाली निडल नहीं लगानी, हमें पतली लगानी है। जैसे कि अगर 18 आप लगाएं तो आप 16 लगा सकते हैं, 16 से नीचे वाली कोई ज़रूरत नहीं लगाने की, उससे फिर हमारी मशीन अच्छे से सिलाई नहीं देगी। ध्यान रखें, इसलिए आपको 16 18 दो में से अगर आपको होजरी वाला कपड़ा चलाना है तो आपको 16 नंबर की लगा लेनी है। तो चलिए अब हम आपको जो दिखाते हैं वो है हमारी शटल की सेटिंग। देख सकते हैं, ध्यान से देखें सेटिंग हमारी क्या है। देखिए अगर हम सादा जो सादा कपड़ा, सिंपल कपड़ा अगर चलाते हैं तो हमारी मशीन में क्या होगा कि हल्का सा बारीक से, यानी कि मामूली सा शटल को छूते हुए, हमारी सुई को छूते हुए शटल निकले। लेकिन अगर होजरी वाला कपड़ा हम जब चलाएंगे तब हमारी शटल को इस तरीके से सेटिंग होनी चाहिए। देख लें ध्यान से, बिल्कुल टच किया, टच करके और सुई को हटाकर तब शटल आगे बढ़ रही है। देखें ध्यान से, अगर होजरी वाली सेटिंग आपको करनी है तो इसी तरीके की सेटिंग इसमें कामयाब होगी। देख सकते हैं, अगर हम इससे थोड़ा डिफरेंट करें सेटिंग, यानी कि बिल्कुल सुई छूते हुए निकल जाए तो क्या होगा कि हमारी मशीन सिलाई छोड़ छोड़ कर देगी। देख लें ध्यान से। चलिए, और आपको सेटिंग कैसे करनी है, अगर मान लो आपकी सेटिंग ऐसी नहीं है, ठीक है, गैप है काफ़ी इसमें, ठीक है, इस तरीके से गैप है, तो आपको क्या करना है, अगर आपको आपकी सुई और शटल में अगर गैप है तो आपको क्या करना है, इस तरीके से सुई को थोड़ा ऊपर कर लें, सुई को ऊपर करके इस तरीके से करके और या तो हथौड़ी से, हथौड़ी लेके या फिर हाँ हथौड़ी लेकर आपको क्या करना है, इस तरीके से इस पर थोड़ा ठोंक मारनी है, ठीक। थोड़ा ठोंक मारेंगे तो क्या होगा कि हमारी शटल की जो गैपिंग अगर होगी तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इस तरीके से देख लें, ध्यान से देखें थोड़ा, सारा खेल इसी का है और यहीं से हमारी शटल की सेटिंग होती है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सेटिंग इसकी है। और उसके बाद सुई, मतलब जो सुई की सेटिंग, सुई और शटल की सेटिंग एक और देख लें, जो हमारी सुई का झेंक होता है, ध्यान से देखें थोड़ा, सुई का छेंक है उससे थोड़ा ऊपर हमारी शटल इसमें हल्की सी टच होते हुए आगे निकल रही है, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा टच हो रही है, इसलिए हमारी मशीन बिल्कुल ही चूका नहीं मार रही है। अगर थोड़ा अगर गैप होता सुई और शटल में तो हमारी मशीन फिर टाँका छोड़ छोड़ कर सिलाई देती, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सेटिंग कर लेनी है और झेंक का विशेष ध्यान रखें, ये वाला झेंक है। चलिए हम आपको बताते हैं, जो सुई का देखें ध्यान से थोड़ा, ये सुई का छेंक है, देखें इस तरीके से हमारी शटल इससे टच होते हुए निकल रही है। बस यहाँ पर आपको शटल को टच करना है और टच करके आगे बढ़ जाना है, तभी आपकी मशीन चूका नहीं मारेगी और होजरी वाले कपड़े पे अच्छे से वर्क करेगी। तो उम्मीद है आपको इतना, इतनी सेटिंग समझ में आ गई है। तो चलिए अब हम आपको चलाकर दिखाते हैं। अगर आप सेटिंग नहीं करना जानते हैं तो आपको क्या करना है, इस तरीके से ध्यान से देखें, जो ये पेंच दिए गए हैं, जो ये शटल वाले पेंच दिए गए हैं, ये वाले पेंच दिए गए, इन्हें लूज करके, ठीक है, यहाँ इन्हें लूज करने के बाद आपको क्या करना है, शटल को थोड़ा आगे या पीछे जितना अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार इसे आगे भी बढ़ा सकते हैं और पीछे भी घटा सकते हैं। यहाँ से ये, यहाँ पे इतना गैप दिया जाता है, इससे शटल हमारी आगे पीछे हो जाएगी। और अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जैसे हमने आपको सेटिंग ये करके दिखाई है वैसे ही आप करके और अपना होजरी पर इसे सेट कर सकते हैं। होजरी पे सेटिंग करने के बाद आप सादा मशीन पे, सादा कपड़े पे चला सकते हैं, लेकिन सादा कपड़े पे सेट करने के बाद आप होजरी पर नहीं चला सकते हैं। तो गाइस यही सेटिंग है। तो चलिए हम चलाकर अब दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम सिलाई चलाकर दिखाते हैं आपको, ताकि आपको अच्छे से यकीन हो जाए कि हाँ हमारी मशीन सिलाई सही देगी। और सिलाई छोड़ने की बात है तो सिलाई छोड़ने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको इतनी सेटिंग से, अगर पहली बात तो इतनी सेटिंग नहीं करनी पड़ेगी आपको। क्या है कि नीचे अस्तर वगैरह लगाकर भी चला सकते हैं अथवा कागज़ लगा के चला सकते हैं। अगर नहीं चल रही तब आप इतनी सेटिंग करें। तो ध्यान से देखें हमारी मशीन एकदम ओके चल रही है, बिल्कुल खींचने वाला कपड़ा है ये, और इसमें आसानी से हम अपनी सिलाई को चला रहे हैं। तो उम्मीद है गाइज कि आपको ये सेटिंग समझ में आई और पसंद भी आई होगी। तो आप लोगों से गुजारिश है, आपकी कोई कमेंट
कमेंट ज़रूर करें, लेकिन भैया लाइक करके ज़रूर जाएँ आप लोगों से।
जो तरीका हमने आपको बताया वो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें, आपकी मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपकी मशीन सही चलेगी, होजरी कपड़े पर एकदम बेहतरीन चलेगी। तो आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को भैया लाइक करके जरूर जाएं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, हाथ जोड़कर करबद्ध निवेदन है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।